सवन आरक्षन, कर्ज माफी और CBI RBI की बड़ी बड़ी खबरों के बीच एक और खबर है UPSC शात्रों के आंदोलन की UPSC शात्रों के इस आंदोलन की खबरें जो मीडिया में चल रही है उसे देखकर ये लग सकता है कि ये आंदोलन सिर्फ दिल्ली भर में है लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं है यूपी के इलहाबाद, बिहार के पटना, गुजरात के एहमदाबाद, करनाटक के बैंगलूरू जैसे तमाव शहरों के वो शात्र जो IES, IPS बनने का ख़ब देखकर अपनी जिन्दगी के कई साल बिता देते हैं वो अब ठगा महसूस कर रहे है दिल्ली की सड़कों पर नारे लगाने, तक्तियां लेकर प्रदशन करने का मकसद सिर्फ इतना है कि देश की संसद और सरकार तक इनकी आवाज पहुंच सके चात्र इस बात से नाराज हैं कि UPSC ने पिछले कुछ साल में परिक्षा के सिलेबस और पैटर्न में बड़े-बड़े बदलाव कर दिये जिससे ये परिक्षा नहीं, एक्जाम सिस्टम का GST बन गया है GST समझ रहे हैं आप, जिसके बार-बार नियम कानून और स्लैब बदलते रहते हैं अब ए शात्र परिक्षा में और चांस देने की मांग कर रहे हैं UPSC का इंटर्व्यू दे चुके बिहार के अभिशेक से जब हमने पूछा कि एक्स्ट्रा चांस क्यों मांग रहे हैं आप तो उन्होंने कहा कि मान लीजिए कोई T20 मैच होने जा रहा है टॉस हो जाता है, खिलाडी तय हो जाते हैं लेकिन मैच शुरू होने से पहले ये बोल दिया जाता है कि ये मैच T20 नहीं, 50-50 ओर का है अब ये बताईए क्या ये नाइंसाफी नहीं है अभिशेक कहते हैं कि UPSC ने हमारे साथ 2011 से लेकर 2015 तक कई बार ऐसे बढ़ताव किया है यानि अभिशेक का कहना है कि 4 साल में 3 बार पैटन बदल दिया गया, कोर्स बदल दिया गया साल 2011 में UPSC ने Civil Services परिक्षा के सिलेबस में बड़ा बदलाव किया था अब ये बदलाव क्या है मैं बता रहा हूँ आयोग उस साल प्रारंभिक परिक्षा में CSET लेकर आया मतलब एक पेपर CSET, दूसरा पेपर General Studies CSET में Math, Reasoning, English के सवाल पूछे जाने लगे शुरुआती परिक्षा का रिजल्ट तयार करने में CSET के अंक भी जोड़े जाने लगे इसलिए से कोई नजरंदाज नहीं कर सकता था इस नियम से पहले क्या नियम था कि प्रारंभिक परिक्षा में एक पेपर General Studies का होता था, दूसरा पेपर Optional Subject का होता था जिसे कोई छात्र अपनी मर्जी से चुनता था एक साल बाद यानि 2013 में आयोग ने एक और बदलावगा डाला 2012 तक में एक्जाम में दो Optional Subject के साथ General Studies की पेपर होते थे अब अचानक मेंस एक्जाम से एक Optional Subject हटा दिया गया और उसकी जगे General Studies के Extra Paper जोड़ दिये गया इस तरह Optional Subject की Value अचानक घड़ गई जबकि General Studies का महत और बढ़ गया अभी परिक्षार्थी अच्छे से सिस्टम समझ भी नहीं सके थे कि साल 2015 में आयोग ने एक और बदलाव कर डाला आयोग को अपनी भूल का एहसास हुआ तो सी सेट को सर्फ क्वालिफाइंग कर दिया गया पहले सी सेट में हासिल अंक प्रारंबिक परिक्षा में जुड जाते थे जबकि अब इसे सर्फ क्वालिफाइं करना जरूरी हो गया अब आप सोचिए कि ये भूल हुई क्यों देश भर के लाकों शात्र अपनी जिंदगी के 10-10 साल परिक्षा की तयारी में निकाल देते हैं और आप भूल पर भूल किये जा रहा है आखिर पूरी तयारी के साथ जो विशेशग्यों की फौज है आपके पास उससे पूरी रिसर्च और स्टडी करके फैसले क्यों नहीं लिया आते हैं अगर पूरी प्रक्रिया के बाद ही लागू की यादते हैं तो इन्हें बार-बार बदलने की जरूरत क्यों पड़ती हैं इन्ही आंदोलन कर रहा है शात्रों में से एक हैं इलहाबाद के रजनीश जो कहते हैं आयोग ने इस प्रतिष्ठित परिक्षा को लैब बना दिया है और हम सब को यानी परिक्षारतियों को चुहा। कुछी बरस में तरह तरह के परियोग इन चुहों पर किये गए और इन्हें अपनी मौत मरने के लिए छोड़ दिया गया। अब शात्रों का तर्क यह है कि साल 2015 जिनके लिए आखरी मौका था उनका करियर प्रभावित हुआ जिनके लिए 2016 या 2017 आखरी मौका था उनका भी करियर प्रभावित हुआ है इसी ग्राउंड पर वो साल 2019, 2020 और 2021 में एक्स्ट्रा चांस मांग रहे हैं लेकिन यह सारी बात एक तीसरा आदमी भी है जो ना रोटी बेलता है ना रोटी खाता है वो सर्फ रोटी से खेलता है मैं पूछता हूँ यह तीसरा आदमी कौन है मेरे देश की संसद मौन है